हेलो फेंट्स मैं आमीर आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है दख्याइद गुरू और आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि किस तरह से आप अपने डिक्स्टॉप पे अपने लैप्टॉप पे आप असानी से वाटसेब का यूज़ कर सकते हैं बिना ब्लू स्टैक को डाउलोड किये और इस्टॉल किये हुए तो चलिए ने देखते हैं कि कैसे कर सकते हैं वाड्टसेप का यूज आपने टीक्स्ट ये लैप्ट ओक पर अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज-ब्लीज प्लीज मेरे चैनल पर आपने जाके सब्सक्राइब ब्रिख कर ले और बेल आईईकन पर लिक कर लिक कर ले हैं तो अगल rupees आपको यह विसाइट ही जाना होगा और चो अरब यह को स्यद्धा में जाने के बाद अ है कि आप science क्वाइन की डाउनलोड कर लेना ह deux तो चलिए डाउनलोड करते हैं डाउन्लोड पे क्लिक किजे और उसके राद एक्सेप्ट एन इंस्टॉल पर क्लिक कर दिए लिए इसके बाद ये कुछ इस तरह आएगा और इसे से अपर पर लिक कर दें दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि मैं इस वेबसाइट टलिंग आपको नीचे डिस्क्रिप्टिप्शन में दे होईों को इसक्र इत्लिक अंपे जाले फुल्ग करना है कि करना इस को कि मेह अबुर्य रही है तो यह सॉफ्ट्व्ट डाउनलोड होने के बाद इस्टा अधा तो फाइनली यह इंस्टॉल आपके सिस्टम में हो चुका है तो ओपेरा को इंस्टॉल करने के बाद सिंप्ली आप ओपेरा को ओपिन करें कि यह कुछ इस तरह से आपके डेक्स्टॉप में ओपन हो जाएगा इस तरह से ओपन होने के बाद कि यहां पर आपको कोई एडिशनल सॉफ्ट वेर किसी चीज को डाउनलोड इंस्टॉल करने का कोई जरूवत नहीं है यह सॉफ्टर इंस्टॉल हो गया उसके आद सिंप्ली आप यहां पर देख सकते हैं इस ब्रावजर के थुरू आप अपने what a messenger को भी कि चल्विक कर सकते हैं इसी ब्रावजर के थुरू आप अपने whatsap messenger को भी यूज़ कर सकते हैं तो चलेए देख लेते हैं हो बोलाट सेंजर को किस तरह से यूज़ कर सकते हैं तो सिंप्ली आपको nause features करना है तो रॉसज़ाजिस करने के बाद कुछ इस पायगा को उसका आपको क्लिक कर देना है कि जैसित करने के बाद कि यह थ्रोडिंग लेने के बाद लोडिंग लेने के बाद आप यहां पर देख सकते हैं यह इस टैप का एक आपको क्यूवर कोड अगया है समने तो आपको करना क्या है कि सिंप्ली आपको अपने एंड्रोड मोबाइल से ओपन वाट्सअप को ओपन करना है तो फ्रेंड्स उसके बाद जो आपको करना होगा वह बहुत ही सिंप्ली है इसके लिए सिंप्ली आपको अपने वाट्सअप में जाना होगा Whatsapp में जाने के बाद यहाँ पर Right Side में आप तीन Dot देख रहे हैं आपको Simply Dot पर क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद Simply आपको Start App Wave जो Third Option है इस पर आपको क्लिक कर देना है तो यहाँ पर Step का आजाएगा उसके आद ओके I Got It पर क्लिक करना है और बस आपका जो QR कोड यहाँ पर है इसे स्कैन कर देना है मैं अभी नहीं करूँगा लेकिन आपको बस इसे स्कैन कर देना है उसके बाद आप असानी से अपने WhatsApp को यूज़ कर सकेंगे desktop या laptop में तो आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा और अगर यह मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूले So thanks for watching, be with us for more videos